पुस्पा मूवी के सभी बिहाइंड दा सीन एंड फैक्ट्स आप इस वीडियो में जानोगे तो दोस्तो फिल्म का सक्सेस तो सभी देखते हैं लेकिन इसके पीछे का जो बेहनत है ना उसे कोई नहीं देखता तो वीडियो की सुरवात करते हैं लेकिन इससे पहले आपको इस मूवी के कुछ फैक्ट्स के बारे में आपको जान लेनी चाहिए तो सबसे पहला जो facts है वो अलू अर्जुन के वाइस से यानी पुस्पा मुवी को हिंदी में जिसमें आवाज दिया है वो स्रेयस तलपडे है उनके इस एक काम को काफी एंड ईप्डी में तरियल स्रेयस तलपडे से काफी मिलती है पुस्पा राज मैं जुकेगा नाइस वो अंटावा वो वो अंटावा सौंग का जो यह बिहांड देख रहे हैं इसे समंधा रूत ने काफी अच्छे तरीके से किया एंड जो इसका हाड वर्क है वो सबसे पहले यहां आप देख रहे हैं एंड इन्होंने मेहनत करी है तो इसका फल भी तो इन्हें मिला है तो यहां पे आप देख रहे हैं कि उसे एक गाने के लिए यानि पूस्पा मूवी का जो आइटम सौंग है उस एक गाने के लिए इन्हें 1.5 करूर रूपे मिले थे तो हाड वर्क तो बनता है ना आप यहां पे देखे होंगे कि जब अलू अरजुन अपने साथी के साथ लाल चंदन की लगडी को की जो ट्रक थी उसे लेकर भागता है रास्ते में जब पुलिस उसे रोकने की कोसिस करता है तो वे और उसके साथी ट्रक को जम करा लेते हैं बैरिकेट से तो यह उसी समय का सीन है एक्च्वल में यह सीन इस्टन्ट मैन यानि डबल बॉडी द्वारा किया गया था आप देख रहे हों कि उन्होंने हेलमेट पर रखी थी और उन्हें किसी भी परकार का चोटबोर्ट कुछ भी नहीं लगा यह जो सीन था सूट किया गया यह काफी सक्सेस्फुली हुआ था तो अब बढ़ते हैं फिल्म के कुछ इंपोर्टेंट फैक्ट्स के बारे में तो फिल्म के जो डायक्टें है वो सू कुमार है यह फिल्म जो है 17 डिसंबर 2020 को हिंदी समित अन्य चार भासाओं में रिलीज हुई थी फिल्म सुटिंग का जातर लोकेशन करनाटक और हैदराबाद के इलाकों में हुई थी यहीं के लोकल एरिया में जितने भी सीन आपने देखे थे वो सारे सूट किये गये थे यहीं पर फाइटिंग एंड जील का भी सीन यहीं पर फिल्म आया गया था मूवी में किसी भी परकार के पेड़ को नुकसान नहीं पहुचाया गया था आपने जितने भी लाल चंदन के पेड़ की कटाई और लकडियां देखे थे वे सभी फोम के बने वे थे उन लकडियों को रियलिस्टिक दिखाने के लिए उन पर कलर किया गया था श्रीवल्ली गाने को इसी लेक पर फिल्म आया गया था एंड जो आप अभी सुकुमार को खाट कसते पर देख रहे हैं एक्चुलि यहां रस्मी का मंदाना को डारेक्शन दे रहे हैं जिसे आपने सौंग में भी देखा था स्रीवल्ली गाने में यहीं पर इस जील में अलुआ जून बाल्टी से नहाते दिखे थे यह सीन मंगलम स्रीनु के सेफ हाउस का है यही पर मंगलम स्रीनु के सेफ हाउस को बनाया गया था यही वो जगह है जहां सभी जहां पर उन्होंने अपने जो चंदन के लकडी थे वो इसे जगह पे छुपा के रखा था एंड जब पुलिस इसे खोशते वे यहां पर आ जा लिया था आपने इसी सीन में देखा हुआ कि जितने भी लकडिया थी तो वह एक जगा नदी में वह पुसपराज ने उसे जितने भी लकडिया आई थी वह भाकर उसे कलेक्ट कर लिया था यह उस समय का सीन है जब श्रीवली की साधी पुसपराज से होने वाली थी लेकिन किसी कारनों का सुनकी यह साधी नहीं उपा थी एंड उसके बाद पुसपराज अपनी मा को लेकर जिस हॉस्पीटल में जाता है न वह जो सीन है यह उसी वक्त का सीन है झाल झाल जो लाश्ट में आप यह सीन देख रहे हैं यह सामी सामी सौंग का सीन है तेलकु हिंदी समय तीन भासाओं में यहां जो सौंग है वह रिलीज वी ती यह काफी ज्यादा पॉपलर है वैसे तो आओ पुस्पा के सभी सौंग एक से बढ़कर एक है और यह सौंग भी काफी ज् मैनत है और यहां आप देख रहे हैं कि सौंग का जो सिगनेचर स्टेप है वह उन्हें बता रहे है अगर आपने इस मास्टरपीस मूवी को मिस कर दिया है तो आपको डिजनी प्लस होड़िस्टार में देखने के लिए कुछ से दिन वेट करना पड़ेगा और अमेचन प्र इसके लिए आपको गूगल सर्च करना होगा पुस्पा मूवी बायो विक की हिंदी और आप जैसे ही सर्च करोगे आप यहां से देख सकते हो सो गाइज मैं आपके लिए अगर कोई भी हेल्प आ सकूँ अगर आपको इस मूवी के रिकार्डिंग कोई भी चीज चाहिए जानकारी चाहिए अगर आप फ्यूचर में रिव्यूज वगेरा देखना चाहते हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें अगर आप साउथ फिल्म इंडस्टी के फैन है तो बेसक कमेंट जरू करना एंड लाइक करके इस वीडियो को जाना थैंक यू सो मच